Good morning students, welcome back to botany class. पिछले वीडियो में हमने नया टॉपिक शुरू किया था, नई यूनिट शुरू करी थी, थर्ड यूनिट, जिसमें कि हमने leaves के बारे में पढ़ना शुरू किया था। leaves में मैंने आपको उस पिछले वीडियो के अंदर बताया था आपको कि लीफ कितने प्रकार की होती है, सिंपल लीफ होती है, कंपाउंड लीफ होती है, फिर सिंपल के कौन-कौन से टाइप्स हम पढ़ सकते हैं या आपका कंपाउंड लीफ जो है उसके कौन-कौन से टाइप्स आप वहाँ पर पढ़ सकते हैं। आज हम इस वीडियो के अंदर arrangement, venation और ओरिजिन देखेंगे leaves का कि किस प्रकार से लीफ ओरिजिनेट होती है, कैसा उनका arrangement होता है, स्टेम पे वो किस प्रकार से लगी हुई होती है और हर एक लीफ में जो venation पाया जाता है वह किस प्रकार का होता है। तो सबसे पहले arrangement of leaves से शुरू करते हैं। Arrangement of leaves on the stem is known as phyllotaxy, कि leaves किस प्रकार से स्टेम पे अरेंज्ड हैं, किस प्रकार से वह लगी हुई हैं, उसकी जो ब्रांच होती है उसको हम कहते हैं फिलोटैक्सी। फिलो मतलब लीफ से है यहाँ पर, तो उसे फिलोटैक्सी कहा जाता है। यह arrangement जो है तीन प्रकार का हो सकता है, ऑल्टरनेट arrangement, सेकंड है ऑपोजिट arrangement और थर्ड है वर्ल्ड arrangement. तो तीनों प्रकार का arrangement जो है वह एक बार हम चित्र में देखते हैं, फिर आपको डिटेल में मैं इसका, इसके बारे में बताऊंगी। पहला है ऑल्टरनेट arrangement. जैसे आपके बाहर भी बहुत सारे प्लांट्स सभी के घरों में भी लगे होते हैं, रोड साइड पे भी लगे होते हैं। आपने कभी भी गौर किया हो तो ये सारी चीज़ें आप प्रैक्टिकली देख के भी समझ सकते हो। जो चीज़ आपको थियोरेटिकली पढ़ाई जा रही है, अगर आप उसको प्रैक्टिकली देखते हैं तो वह चीज़ ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आती है। जब आप कॉलेज खुलेंगे, आएंगे तो हम इस चीज़ को डिस्कस कर सकते हैं। हमारे कॉलेज में भी जो प्लांट्स हैं उनके leaves वगैरह को देख के भी हम आपको ये arrangement और ये सारी चीज़ें बता सकते हैं। लेकिन अभी क्योंकि हम ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं, तो आपको चित्र के माध्यम से ही मैं ये चीज़ समझा सकती हूँ। पहला आप देखिए ऑल्टरनेट arrangement में जो फर्स्ट आपने यहाँ पर देखा है, फर्स्ट जो आपका चित्र दिखाई दे रहा है, इसमें देखिए ये एक स्टेम है और स्टेम के ऊपर एक लीफ अगर इधर लगी है तो ये इसके सामने नहीं लगी, इसके थोड़ा सा ऊपर लगी हुई है। फिर ये इधर है तो ये इसके थोड़ा सा ऊपर है। इस तरीके का जो arrangement होता है this is known as alternate type of arrangement. अब ऑल्टरनेट arrangement ये है, इसके कुछ प्रकार हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में एक बार बताऊंगी, लेकिन उससे पहले हम दूसरे जो दो हैं ऑपोजिट और वर्ल्ड arrangement वो देख लेते हैं। अब ऑपोजिट जो arrangement है, वर्ड से ही समझ में आ रहा है, मतलब ऑपोजिट मतलब एक दूसरे के आमने सामने is opposite. लेकिन ऑपोजिट के भी दो टाइप्स हैं जो कि इस चित्र में भी दिखा रखे हैं आपको। पहला टाइप है ऑपोजिट सुपर पोज्ड और तीसरा है ऑपोजिट डेक्यूसेट। तो ये जो टाइप है आपका ऑपोजिट सुपर पोज्ड, इसका मतलब होता है कि स्टेम जो है इसके आमने सामने जो leaves लगी, जैसे ये जो लीव लगी है ये इसके बराबर में दूसरी लीव है, ये, ये इसके बिल्कुल सामने ही दूसरी लीव है। तो अगर इस प्रकार का ऑपोजिट arrangement है then it is known as superposed, जो कि बहुत सारे प्लांट्स में आपको देखने को मिलता है। जैसे कि इसमें गावा दे रखा है, अमरूद जो है उसके प्लांट के बारे में आपको एग्जाम्पल दे रखा है। तीसरा यहाँ पे जो बता रखा है, जो प्रकार हम देखेंगे ऑपोजिट के दो प्रकार हैं, पहला है सुपरपोज्ड और दूसरा है आपका डेक्यूसेट। डेक्यूसेट में अगर आपने आँख का पौधा देखा हो, कैलोट्रोपिस आँख जो है उसको अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे दो पत्तियाँ ऑपोजिट हैं पहले, फिर दूसरी जो दो पत्तियाँ हैं वो हैं आपस में तो ऑपोजिट हैं, लेकिन पहली वाली से ऑपोजिट हैं। कैसे, मैं आपको एक बार बताती हूँ, डायग्राम बनाने की कोशिश करती हूँ कि आप समझ जाएं। जैसे पहली पत्ती जो है वो इस तरीके से है, ये ऑपोजिट हो गई। अब दूसरी पत्ती जो है, क्योंकि ये टू डायमेंशनल है, अगर सामने दिखता तो ज़्यादा अच्छा बता पाती, ये जैसे ऐसे ऑपोजिट है, आप अगर समझ पाए इसको तो ये देखिए ऐसे थ्री डायमेंशनल डायग्राम में, मतलब ये पत्ती स्टेम के उस तरफ लगी हुई है और ये वाली पत्ती जो मैंने ऐसे ड्रॉ करी है वो स्टेम के इस तरफ लगी हुई है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि एक बार इस तरीके से ऑपोजिट और दूसरी बार इस तरीके से ऑपोजिट, फिर उसके बाद ऊपर लगेगी तो इस तरीके से ऑपोजिट। आप समझ रहे हैं, बीच में स्टेम, आप अपनी उंगली को स्टेम की तरह मानकर दोनों हाथ दो जो है वो दोनों साइड लगाएंगे ऑपोजिट एक तरीके से। अगर आप इस डायग्राम की हेल्प लें तो इसमें देखिए आपको समझ में आएगा कि ये दोनों एक साथ हैं ऑपोजिट और फिर ये दोनों इस तरफ से ऑपोजिट हैं। ये देखिए ये इधर ऑपोजिट है और फिर ये ऊपर इस साइड ऑपोजिट है। आप आग का पौधा देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा ये चीज़ कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। फर्स्ट लीफ के सामने सेकेंड लीफ है, ठीक है, और थर्ड लीफ के सामने फोर्थ लीफ है। इसमें समझने में प्रॉब्लम नहीं है, ऑपोजिट ये हो गया। लेकिन जो उनका प्लेसमेंट है स्टेम के ऊपर, फर्स्ट और सेकेंड लीफ का जो प्लेसमेंट है उससे एक तरीके से आप मान सकते हो राइट एंगुलर फॉर्म में थर्ड और फोर्थ लीफ प्रेजेंट है। तो राइट एंगल बना रहे हैं वो कहीं पे। तो अगर आप देखेंगे तो ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। तो अगर बिल्कुल आमने सामने है, एक तो ये वाला arrangement है तो इसको कहते हैं सुपर इम्पोज्ड, और अगर ये arrangement है तो इसको कहते हैं opposite decussate type of arrangement. अब हम तीसरा देखते हैं वर्ल्ड चक्र जो में जो है, वर्ल्ड जो प्रेजेंट होता है। अब वर्ल्ड में इसमें एक टाइप इसमें दे रखा है टर्नेट। टर्नेट से मतलब है जैसे आपने कनेर देखा होगा, नीरियम जो है, कनेर में आप देखेंगे कि स्टेम में एक पॉइंट से तीन, तीन leaves आपको दिख रही होंगी, तीन तीन के पेयर में एक तरीके से leaves लगे हुए, जैसे ये देखिए एक दो ये तीन, फिर ऊपर लगेंगी तो एक दो और ये तीन। तो इसको भी हम वर्ल्ड कहते हैं, या तीन है इसलिए इसको टर्नेट भी कह सकते हैं। और वर्ल्ड में हम ये मानेंगे जब तीन से अधिक होती हैं तो वो वर्ल्ड, जैसे कि एलमेंडा एक प्लांट है, इसमें आपको बताया तो यहाँ पर एक, एक तरीके से चार लगी हुई हैं। या जैसे आपने एलिस्टोनिया देखा होगा, उसके अंदर भी सप्त, ये सतपत्री उसको कहते हैं, सप्तपत्री, उसके अंदर भी आप देखेंगे कि बहुत सारी leaves एक पॉइंट से निकल रही है, वर्ल्ड टाइप ऑफ arrangement दिखाई देता है। तो इस तरीके से ये तीन प्रकार हैं arrangement के, ऑल्टरनेट, ऑपोजिट एंड वर्ल्ड। अब ऑल्टरनेट जो प्रकार है आपका, ऑल्टरनेट जो arrangement है, इसमें भी तीन प्रकार हैं। प्रकार है डायस्टाइकस, दूसरा है ट्राइस्टाइकस और तीसरा है पेंटास्टाइकस। इवन कई बार कई बुक्स में आपको चौथा भी प्रकार मिल सकता है, ऑक्टास्टाइकस। तो क्या है ये चीज़, हम थोड़ा सा एक बार डायग्राम से देखते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं। ऑल्टरनेट टेक्स फिलोटैक्सी में मैंने आपको बताया कि ये लीफ जो है यहाँ है तो ये दूसरी है, मतलब आमने सामने नहीं होती, ऑपोजिट में आमने सामने होती है, ये ऊपर नीचे होती है। अब जैसे डायस्टाइकस है, फर्स्ट जो इसका टाइप है वो हमने बोला डायस्टाइकस। तो डायस्टाइकस में आप देखेंगे, पहला चित्र आप देखिए इसके अंदर फर्स्ट जो फिगर बना हुआ है डायस्टाइकस के लिए, पहला ये स्टेम है, ये हम मान रहे हैं स्टेम है, और ये जो लाइंस आपको दिखा रखी है जिगजैग लाइंस, ये एक तरीके से लीफ का arrangement है कि एक लीफ यहाँ है, दूसरी यहाँ है, तो तीसरी यहाँ है। तो कहने का मतलब ये है कि पहली लीफ के ऊपर आपको तीसरी लीफ दिखाई दे रही है यहाँ पे। तो अगर इस तरीके की पोजीशन में लीफ दिखती है then it is known as distichous. इसको हम डायस्टाइकस या टू रैंक्ड arrangement कहते हैं लीफ का। अब आप आ जाइए ट्राइस्टाइकस के ऊपर। ट्राइस्टाइकस के अंदर हम देख सकते हैं, जैसा कि हमें इस फिगर में भी दिखाई दे रहा है, पहला फर्स्ट लीफ ये है, सेकेंड लीफ ये है और थर्ड लीफ ये है, फिर फोर्थ लीफ ये है। तो इसका मतलब फर्स्ट जो है उस लीफ के ऊपर, उसके ऊपर जस्ट जो लीफ आ रही है वो फोर्थ नंबर की लीफ आ रही है। तो अगर इस तरीके का arrangement होता है तो इस तरीके के arrangement को हम कहते हैं ट्राइस्टाइकस, जिसके अंदर की तीन लीफ जो है आपको दिखाई दे रही है एक सर्कल के अंदर। जैसे अगर आप स्टेम इमेजिन करते हैं तो ये पहली फर्स्ट, फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड जो है आपको स्टेम के, स्टेम को अगर आप इमेजिन करते हो, अभी ये तो टू डायमेंशनल पेपर पे बना हुआ है इसलिए इसी तरीके से बनाएंगे, लेकिन अगर आप स्टेम देखते हो तो एक दो तीन, तीन पॉइंट पे आपको leaves दिखाई देंगी। एग्जाम्पल भी हमने बताया, जैसे डायस्टाइकस का ग्रामिनी के मेंबर्स हैं, जैसे गेहूं वगैरह है, इनमें आप देख सकते हो। ट्राइस्टाइकस में जैसे साइप्रस बताया है, तो मतलब पहली लीफ के ऊपर फोर्थ लीफ है, अगर इस तरीके का है then it is known as tristichous. अब आते हैं हम पेंटास्टाइकस में। पेंटास्टाइकस फाइव से मतलब है यहाँ पर फाइव रैंक्ड, जो जैसे ट्राइस्टाइकस था, ट्राई मतलब थ्री रैंक्ड और फाइव रैंक्ड या पेंटास्टाइकस में फाइव रैंक्ड हम बोलेंगे। तो इसमें क्या है कि पहली लीफ, ये देखिए पहली पत्ती आपको यहाँ दिख रही है, दूसरी जो लीफ है यहाँ पर, दूसरी लीफ आपको ये देखिए यहाँ दिख रही है, तीसरी आपको यहाँ दिख रही है, चौथी आपको यहाँ दिख रही है, पांचवी आपको यहाँ दिख रही है और सिक्स्थ आप देखिए जैसे ये फर्स्ट था इसके बिल्कुल ऊपर ये सिक्स्थ लीफ है, ये वाली। तो अगर ऐसा arrangement होता है, मतलब आपको पांच लीफ जो है वो स्टेम पे दिखाई दे रही हैं और आपको सिक्स्थ लीफ जो है मतलब दो स्पाइरल बना रही है, दो स्पाइरल बना रही है, दो leaves के बीच में दो स्पाइरल बन रहा है। आप देखिए ना, जैसे ये यहाँ से हमने शुरू किया और ये यहाँ सिक्स्थ लीफ इसके ऑपोजिट है, मतलब इसके ऊपर है, तो ये एक स्पाइरल और ये दूसरा स्पाइरल, तो ये दो स्पाइरल अगर बना रही है then it is known as pentastichous. यहाँ पर आप देखते हैं तो यहाँ एक ही स्पाइरल बन रहा है, तो इसलिए हम इसको ट्राइस्टाइकस कहते हैं, ठीक है। और ये यहाँ पर तो आपको बताया था कि डायस्टाइकस में एक जो है उसी के ऊपर जो है एक, मतलब एक यहाँ पर है, दूसरी यहाँ पर है, तीसरी वाली ही लीफ उसके ऊपर है, तो अगर ऐसा था तो डायस्टाइकस था। तो इस तरीके से पेंटास्टाइकस के अंदर फर्स्ट लीफ के ऊपर सिक्स्थ लीफ आपकी आती है और ये आपको हिबिस्कस में देखने को मिल सकता है। हिबिस्कस जो है गुड़हल का पौधा है, अगर आप चाहें आपके आसपास कहीं लगा हो तो आप इसको देख भी सकते हैं। तो इस तरीके से ये arrangement of leaves है, जिसमें कि ऑल्टरनेट arrangement के ये आपको टाइप बताया मैंने। इसी तरीके से ऑक्टास्टाइकस भी कई जगह पे आप देख सकते हो। तो ऑक्टास जैसे पपीते के अंदर है, पपाया में है, कैराइका में है, तो इनके उसके अंदर भी क्या होता है कि पहली लीफ जो है उससे नाइन्थ लीफ जो है वो उसके ऊपर होगी और तीन स्पाइरल वहाँ पर बनेंगे। जैसे यहाँ पर दो स्पाइरल मैंने आपको कहा पेंटास्टाइकस में, ऑक्टास्टाइकस में तीन स्पाइरल बनते हैं। तो इस प्रकार से ये arrangement हम पढ़ सकते हैं। तो आपको ऑल्टरनेट के मैंने तीन टाइप बताए, distichous, tristichous and pentastichous. Opposite phyllotaxy के हमने दो टाइप पढ़े थे, opposite superimposed, superposed and second is opposite decussate. Whorled में मैंने आपको बताया वर्ल्ड जो है उसको वर्टिसिलेट भी कहते हैं। दो से अधिक अगर लीफ है कहीं पे भी तो उसको हम वर्ल्ड की कैटेगरी में डालते हैं। जैसे कि कनेर हमने एग्जाम्पल दिया जहाँ पर कि तीन leaves एक साथ स्टेम पे लगी हुई है। ऐसे ही एलिस्टोनिया है, एलिस्टोनिया के अंदर भी पांच leaves भी एक साथ एक नोड पे लगी हुई रहती है। तो मतलब दो से अधिक अगर leaves एक साथ कहीं नोड पे लगी हुई हैं then that is known as whorled type of arrangement. तो ये तीन arrangement हमने पढ़ लिए हैं। अब आते हैं हम लीफ venation पे। लीफ venation का आपने पिछली क्लासेस में भी पढ़ा होगा, इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा। लीफ venation में मेनली दो प्रकार की venation आपको मिलती है और दो प्रकार के venation कौन से हैं, reticulate venation and parallel venation. ये देखिए आप, reticulate venation and parallel venation. Reticulate venation से मतलब होता है कि जहाँ पर मेन जो वीन है उससे जो वीनलेट्स निकलती हैं वह एक जाल के रूप में निकलती हैं या एक जाल बनाती हैं, तो उसको हम कहते हैं रेटिकुलेट टाइप ऑफ venation. अब रेटिकुलेट टाइप ऑफ venation भी दो प्रकार का होता है, यूनिकॉस्टेट एंड मल्टीकॉस्टेट। यूनी का मतलब होता है वन से, मल्टी का मतलब होता है बहुत सारे, मैनी। तो यूनी का मतलब वन है, इसका मतलब जब उन एक मेन when से कई सारी लेटरल वीन्स अगर निकल रही हैं और लीफ के मार्जिन तक पहुंच रही हैं तो इसे हम कहते हैं यूनिकॉस्टेट टाइप ऑफ venation, जिसका कि एग्जाम्पल है मैंगीफेरा, जैसे आम। इसी प्रकार से मल्टीकॉस्टेट का मतलब है कि जब एक से अधिक वीन्स निकल रही हैं और हर एक वीन जो है वीनलेट्स में विभाजित हो रही हैं और ऊपर की तरफ में बढ़ रही हैं, इस तरीके का अगर venation है तो उसको हम कहते हैं multicostate, reticulate multicostate type of venation, जो कि रेसिनस अरंड का पेड़ जो है उसमें पाया जाता है।
हम डायग्राम में भी देख सकते हैं। आप ये देखिए, जैसे ये वाला फर्स्ट वाला जो ये ये फिगर है रेटिकुलेट venation में यूनिकॉस्टेट है। इसमें देखिए बीच में बिल्कुल एक आपको वीन दिखाई दे रही है जो कि मेन वीन है इसकी, और बाकी आपका यहाँ पर इस तरीके से venation दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार से अगर आप मल्टी कॉस्टेट देख रहे हैं तो ये देखिए आप, ये जो है ये मेन वीन है, ये मेन वीन है, ये मेन वीन, अब इनके अंदर से बहुत सारी वीन्स निकल रही हैं, तो ये सब मेन वीन्स हैं, इसलिए ये मल्टी कॉस्टेट बोलेंगे इसको। इसी प्रकार से पैरेलल venation से मतलब होता है कि जब वीनलेट्स जो हैं are parallel to each other, main vein तो है ही, लेकिन बाकी जो विनेश, बाकी जो वीन्स हैं, जैसे ये वीन्स हैं, ये पैरेलल हैं अगर एक दूसरे से, इस तरीके से पैरेलल हैं एक दूसरे से, तो then it is known as parallel venation. अब पैरेलल venation के अंदर भी दो प्रकार हो सकते हैं, यूनिकॉस्टेट एंड मल्टीकॉस्टेट। तो यूनिकॉस्टेट के अंदर मेन वेन तो एक ही आपको दिखाई दे रही है और बाकी वीनलेट्स जो हैं वो पैरेलल हैं एक दूसरे से। मल्टीकॉस्टेट के अंदर आपको बहुत सारी मेन वीन्स दिखाई देंगी और वो वीनलेट्स जो हैं वह पैरेलल होंगी एक दूसरे से। तो इस प्रकार से मल्टीकॉस्टेट और यूनिकॉस्टेट जो है आपको दोनों में प्रकार मिलेंगे, पैरेलल venation में भी मिलेंगे और रेटिकुलेट venation में भी मिलेंगे। एक चीज़ और यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी, तो मैं स्लाइड में लिखना भूल गई कि आपका रेटिकुलेट venation जो है, क्योंकि हम डायकॉट मोनोकॉट भी पढ़ रहे हैं, तो मैं आपको ये बता दूँ यहाँ पर कि रेटिकुलेट venation जो है आपको डायकॉट के प्लांट्स में मिलता है और पैरेलल venation जो है आपको मोनोकॉट प्लांट्स में मिलता है। तो हम अगर मॉर्फोलॉजी भी देखें, अगर हम बाहरी कैरेक्टर्स से, बाहरी लक्षणों से भी अगर प्लांट को पहचानना चाहें कि ये मोनोकॉट है या डायकॉट है, तो ये भी एक बहुत अच्छा आइडेंटिफिकेशन पॉइंट है जो कि बताता है आपको कि प्लांट डायकॉट है या मोनोकॉट है। अगर रेटिकुलर venation है तो डायकॉट है, पैरेलल venation है तो मोनोकॉट है। तो आप देख के इसको पहचान सकते हैं। अब आते हैं हम Origin and development of leaf पे कि लीफ जो है किस प्रकार से ओरिजिनेट हुई, किस प्रकार से वह उसकी उत्पत्ति हुई। आपको मैंने मेरिस्टेम्स पढ़ाए थे। मेरिस्टेम्स के अंदर हमने एपिकल मेरिस्टेम पढ़ा था, शूट मेरिस्टेम हमने पढ़ा था, शूट सारा आपको थ्योरीज वगैरह सब कुछ मैं पढ़ा चुकी हूँ। तो उसमें हमने देखा था कि मेरिस्टेम जो है, मेरिस्टेमेटिक सेल्स जो हैं वह एपिकल मेरिस्टेम एक टाइप है और एपिकल मेरिस्टेम जो है वो कहाँ होता है, एपेक्स पे, सिरे पे, स्टेम के सिरे पे। और जो leaves हैं वो एक तरीके से एपिकल मेरिस्टेम के साइड से लीफ प्रिमोर्डियाज निकलते हैं, जो कि आप मान सकते हो कि मास ऑफ सेल बन के और गोले की तरह से निकलते हैं और साइड से बढ़ जाते हैं, वह लीफ प्रोमोर्डियाज यहाँ पर बनते हैं। तो लीफ बेसिकली एक तरीके से हम मान सकते हैं प्रोमेरिस्टम जो है of the growing point of stem से ओरिजिनेट होती है। ये आपको यहाँ पर एक जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बता रखा है एक तरीके से, या आप बोल सकते हो कि फ्लो चार्ट के माध्यम से बता रखा है कि लीफ किस प्रकार से बनी निकोटिना टबैकम प्लांट के अंदर। फॉस्टर ने ये बताया था 1936 में। इसको हम देखते हैं कि किस प्रकार से लीफ का ओरिजिन होता है। तो सबसे पहले ये मानते हैं कि कुछ इनिशियल्स जो हैं, क्योंकि वो मार्जिन पे प्रेजेंट है, उनको हम कह रहे हैं मार्जिनल इनिशियल, वो बनते हैं। और उन मार्जिनल इनिशियल से, क्योंकि आपको पता है सबसे बाहर की लेयर जो है वह एपिडर्मिस बनेगी, तो उससे प्रोटोडर्म बनता है। और क्योंकि लीफ के अंदर अपर और लोअर सरफेस दोनों सरफेस पे एपिडर्मिस पाई जाती है, तो इसलिए मार्जिनल इनिशियल से तीन प्रकार के सेल आप मान सकते हो बनते हैं। एक तो सब मार्जिनल इनिशियल्स फॉर्म होते हैं उनसे, और दूसरा उनसे अडैक्शियल प्रोटोडर्म और अबैक्शियल प्रोटोडर्म। अडैक्शियल का मतलब होता है अपर सरफेस से, जिसको कि डॉर्सल सरफेस कहते हैं। अबैक्शियल का मतलब होता है वेंट्रल सरफेस से, जिसको कि लोअर सरफेस कहा जाता है। तो प्रोटोडर्म जो है, दोनों प्रकार के प्रोटोडर्म यहाँ पर बनेंगे और सब मार्जिनल इनिशियल भी यहाँ पर फॉर्म होगा। अब जो अडैक्शियल प्रोटोडर्म है वो अडैक्शियल एपिडर्मिस बनाएगा, जो अबैक्शियल प्रोटोडर्म है वो अबैक्शियल एपिडर्मिस बनाएगा, मतलब अपर और लोअर एपिडर्मिस फॉर्म हो जाएगा। सब मार्जिनल जो इनिशियल है वो फिर से तीन भागों में विभाजित होगा। अडैक्शियल लेयर ऊपर की लेयर्स, अबैक्शियल लेयर्स नीचे की लेयर्स एंड मिडिल लेयर्स बीच वाली लेयर्स। तो अडैक्शियल लेयर जो है वो वहाँ पर पैलिसेड पैरेन्काइमा बनाएगी और अबैक्शियल लेयर जो है, जो कि लोअर साइड में है, एपिडर्मिस, लोअर एपिडर्मिस के साइड में, वो अबैक्शियल स्पॉन्जी पैरेन्काइमा बनाएगा। ये मैं आपको पैलिसेड और स्पॉन्जी पैरेन्काइमा वगैरह ये सब मैं आपको जब स्ट्रक्चर या एनाटॉमी ऑफ लीफ पढ़ाऊंगी अगले वीडियो में तो आपको और अच्छे से इसकी जानकारी दूंगी। अभी हम यही देखेंगे कि किस प्रकार इसके इससे उत्पत्ति हुई लीफ के सारे सेल्स की। फिर आता है मिडिल लेयर। मिडिल लेयर जो है वह प्रोकैम्बियम बनाएगा और प्रोकैम्बियम जो है वह वस्कुलर बंडल बनाता है। आपको पहले भी ये चीज़ हम मेरिस्टम में डिस्कस कर चुके हैं कि प्रोकैम्बियम से वस्कुलर बंडल्स बनेंगे और प्रोकैम्बियम से ही शीथ बनेगी, जो कि सराउंडिंग जैकेट लेयर आप मान सकते हो हर वस्कुलर बंडल के बाहर की तरफ में आपको मिलती है। तो कहने का मतलब ये है कि एक जो मार्जिनल इनिशियल्स जो फॉर्म हुए थे उन्हीं मार्जिनल इनिशियल से पूरे लीफ का स्ट्रक्चर जो है वो फॉर्म हो गया है, जिसके अंदर की दोनों प्रकार की अडैक्शियल और अबैक्शियल एपिडर्मिस है। ऊपर पैरेन्काइमा सेल्स जो कि पैलिसेड टाइप के हैं, नीचे स्पॉन्जी टाइप के पैरेन्काइमा आपको दिखाई दे रहे हैं इसमें, और मिडिल स्पॉन्जी पैरेन्काइमास भी बनते हैं और बिल्कुल बीच में जो है वास्कुलर बंडल्स बनते हैं जो कि जिनके की चारों तरफ शीथ होती है। तो इस प्रकार से लीफ का ओरिजिन होता है।
Thank you so much बच्चों। ये uh, मेरे हिसाब से uh, जो भी मैंने आपको समझाया है वह आपको आशा करती हूँ समझ में आ गया होगा। बाकी जो भी प्लांट्स के एग्जाम्पल दिए हैं या आपको बाहर भी अपने एनवायरनमेंट में जो भी प्लांट दिखते हैं, आप कोशिश करिए उनके arrangement ऑफ leaves वगैरह पढ़ने की या रेटिकुलेट रेटिकुलेट और पैरेलल venation देखने की, क्योंकि प्रैक्टिकली जब आप देखते हो तो चीज़ें आपको ज़्यादा अच्छी समझ में आती हैं। फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स पे लिख के मुझे पूछ सकते हैं। और चैनल को जिन्होंने नहीं सब्सक्राइब किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करिए ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे और आप रेगुलरली हमारे टच में रहें। Thank you so much.